हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल DRXDMLT। देखिए, मेरा केवल और केवल ये मतलब है कि आप तक जानकारी पहुँचे, लाइक और शेयर करना आपकी मर्ज़ी है। मैं नहीं कहता कि लाइक और शेयर करें, केवल और केवल एजुकेशन पहुंचाना। चलिए, आज का टॉपिक हमारा बैक्टीरिया है। बैक्टीरिया को हम लोग जीवाणु बोलते हैं हिंदी में। मेरा मैं बोथ और हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको इसमें गाइड करूंगा। हिंदी और इंग्लिश मेरा पर्पस है कि आदमी को समझ में आए बिल्कुल। तो देखिए, बैक्टीरिया जो होता है ना, बैक्टीरिया एक प्रकार का जीवाणु है, ठीक है। अब इसके बैक्टीरिया के इस टॉपिक में आज की वीडियो में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में मैं आपको एक बार बता देता हूँ। चलिए हम लोग देखते हैं, देखेंगे पहले अंडरस्टैंड द बैक्टीरिया, मतलब बैक्टीरिया के बारे में देखेंगे कि बैक्टीरिया क्या होता है, उसका जन्म कैसे हुआ। Know about the characteristic of bacteria, bacteria की विशेषताओं के बारे में हम लोग जानेंगे। Know about the classification of bacteria, bacteria के वर्गीकरण, बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया, संरचना के बारे में। Disease cause by bacteria, bacteria से कौन-कौन सी हार्मफुल बीमारियां होती हैं उसके बारे में जानेंगे। लेट ना करते हुए हम लोग सीधे बैक्टीरिया पे चलते हैं कि बैक्टीरिया क्या होता है। चलिए देखिए, बैक्टीरिया है जो अगर, तो the word bacteria is derive from a Latin and a Greek word bacteria meaning can rod. मतलब जो एक जो बैक्टीरिया है एक शब्द लैटिन और ग्रीक शब्द से लिया गया है जिसको बैक्टीरिया रॉड बोलते हैं, इसका मतलब रॉड होता है, ठीक है। Bacteria is a micro organism with few micrometer in length and have wide range of shapes, round, oval, rod and spiral shapes. Bacteria जो होता है एक सूक्ष्म जीव है जिसकी लंबाई कुछ माइक्रोमीटर में होती है और इसका आकार गोल, अंडाकार, छड़ी, सर्पिलाकार मतलब स्पाइरल टाइप का की वृत्ताकार श्रृंखला होती है, ठीक है। First discover by Antony van Leeuwenhoek in 1676, initially called animalcules. मतलब 1676 ईस्वी में एंटनी वैन ल्यूवेनहुक द्वारा पहली बार इसको खोजा गया था। इसको एनिमल क्लूज मतलब कि जीवाणु नहीं, जीवाणु की जगह जंतु बोला गया था इसको, कि एक बहुत ही छोटा जंतु है जीवाणु, इसको बाद में नाम दिया गया। Study about bacteria is known as bacteriology, मतलब बैक्टीरिया जीवाणुओं के बारे में अगर हम लोग बातचीत करेंगे, पढ़ेंगे तो वो बैक्टीरियोलॉजी के अंदर आता है, ठीक है। While study about the harmful effect of bacteria on human body is known as medical bacteriology. इसका साफ सीधा अर्थ है, जब मानव शरीर पर बैक्टीरिया के हानिकारक प्रभाव के बारे में हम लोग पढ़ाई करेंगे तो उसको मेडिकल बैक्टीरियोलॉजी के अंतर्गत आएगा, ठीक है। अब आगे हम लोग देख लेते हैं, bacteria are found everywhere on earth. Bacteria पृथ्वी में हर जगह है, पृथ्वी में हर जगह है, ठीक है।
In soil, water, air, deep earth crust, radioactive waste and acidic hot spring. मतलब कि ये मिट्टी का एक गर्म, मतलब 40, मान लीजिए धरती में हर जगह बैक्टीरिया पाए जाते हैं, यानी मिट्टी, पानी, हवा, गहरी पृथ्वी की और अपशिष्ट अम्लीय गर्म पानी के झरने होते हैं उसमें भी bacteria. A single gram of soil contain 40 million bacteria, bacteria while a million bacteria found in an ml of fresh water. मिट्टी के एक ग्राम, मतलब जो एक ग्राम मिट्टी अगर आप लेंगे, एक ग्राम आप जानते हो कितना होता है, नगण्य होता है, उस एक ग्राम मिट्टी में 40 मिलियन बैक्टीरिया पाए जाते हैं, जबकि 10 लाख ताज़ा पानी की एक मिलीलीटर में, मतलब कि आप जैसे वाइल अ मिलियन बैक्टीरिया, एक मिलियन बैक्टीरिया एक एम एल वाटर में पाया जाता है। आप समझ सकते हैं कि जो बैक्टीरिया हो कितने माइक्रो, कितना साइज छोटा होगा उसका। However, only few of these are harmful to human body cause disease. देखिए हालांकि इसमें से कुछ ही मानव शरीर को पूर्णतः नुकसान पहुंचाते हैं, जो बीमारी का कारण बनते हैं। सभी जीवाणु हमारे लिए हार्मफुल नहीं होते। They produce more oxygen than plant. एक खासियत इनके में ये होती है कि ये पौधों से भी ज़्यादा अधिक ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं। जैसे कि आप ये जान लीजिए कि आ, ऐसा कर लीजिए कि एक बाग में 100 पेड़ लगा दिए जाएं और तो वो ऑक्सीजन की मात्रा उसकी ज़्यादा होगी कि एक उतने बड़े बाग में 10 पेड़ लगाए जाएं कि उसकी ज़्यादा होगी। तो ये क्या करता है कि एक छोटे से एरिया ही में लगभग 10 मिलियन के करीब इसकी गैदरिंग होती है, इसलिए ये मोर ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। Bacteria are earlier from a life on earth. इसका साफ सीधा अर्थ है बैक्टीरिया पृथ्वी में बहुत ही पहले से हमारे यहाँ उपलब्ध है। Their fossils are found 2.5 billion year ago. देखिए उसमें जिसमें लगभग ढाई अरब साल पहले इसके जीवाश्म थे जो वो पाए जाते थे। ठीक है, अब हम लोग आगे चलते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बैक्टीरिया। हमने आपको बताया था कि बैक्टीरिया की विशेषताएं। अब जो सेकंड टॉपिक है characteristic of bacteria. Size of bacteria rank between 0.5 to 5 micrometer. देखिए जो बैक्टीरिया का आकार होता है, साइज होता है, वो 0.5 से 5 माइक्रोमीटर के बीच में होता है। They are prokaryotic microbes have no membrane bounded nucleus and mitochondria. मतलब कि इसका मतलब ये है कि ये पैरोकैरियोटिक होता है। पैरोकैरियोटिक का मतलब ये होता है कि इसमें, इस सेल में जो आपके जीवाणु है इसमें मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस कुछ नहीं पाया जाता, इसमें कोई झिल्ली नहीं होती, कोई नाभि नहीं होता इसमें, और ना किसी भी नाभि या किसी भी झिल्ली से घिरा होता है। Have a single chromosome, chromosome has genetic material. मतलब हैव अ सिंगल क्रोमोसोम, ये एक सिंगल डीएनए का होता है। क्या होता है? ये एक सिंगल डीएनए का होता है।
Enclosed in a rigid cell wall made up of peptidoglycan, मतलब कि जो इसकी जो एक सेल होती है जिससे ये बना होता है, अभी मैं आगे फि-, फिगर में भी आपको क्लियर कर दूंगा, जो इसकी सेल होती है वो पेप्टिडोग्लाइकॉन की बनी होती है। Some bacteria along with plasma membrane contain an additional membrane called capsule. मतलब कि जो जो बैक्टीरिया होते हैं, कुछ बैक्टीरिया प्लाज्मा झिल्ली के साथ एक अतिरिक्त झिल्ली होती है जिसे कैप्सूल कहा जाता है। मतलब प्लाज्मा झिल्ली तो होती है, साथ में एक और भी कैप्सूल मतलब झिल्ली बनी होती है जिसको हम लोग कैप्सूल कहते हैं। चलिए कैरेक्टर ऑफ बैक्टीरिया में हम लोग आगे बढ़ते हैं। Reproduce by amitosis expel from reproduction, मतलब ये एक प्रकार का एमिटोसिस का मतलब आप समझ रहे हैं कि एक प्रकार का इस डीएनए केवल एक ही सिंगल ही बनाता है, अन्य वो नहीं बनाता। मतलब प्रजनन जो अनलैंगिक रूप जैसे आप समझते हैं, प्रजनन की एक से कई सारे बन जाते हैं, एक से सिंगल से, ये है इसमें, ठीक है। तो some bacteria many sorry some bacteria are autotrophs while some are heterotrophs. देखिए सम बैक्टीरिया ऑटोट्रोफ्स का मतलब आप समझिए क्या होता है। ऑटोट्रोफ्स का मतलब केवल और केवल इतना है कि जो ऑटो, ऑटो का मतलब ऑटोमेटिक, जो अपना खाना खुद बनाए स्वयं, मतलब वो किसी पे आश्रित ना हो, अपना खाना खुद बनाए, वो ऑटोट्रोफ्स, मतलब वो बैक्टीरिया ऑटोट्रोफ्स कहलाते हैं। And while some are heterotrophs, और जो खुद दूसरों की मदद से खाते हैं वो हमारे जो है क्या नाम है हेट्रोट्रोफ्स में। एग्जाम्पल के लिए आप देख लीजिए, जो मनुष्य होता है वो दूसरों पे डिपेंड होता है। अगर हम लोग खेत में खेती नहीं करेंगे तो हम लोग खाना नहीं खा पाएंगे, तो वो हम लोग हेट्रोट्रोफ्स में आ गए। ऑटोट्रोफ्स का मतलब क्या होता है कि जो अपना खुद ही खाना की व्यवस्था खुद कर लेते हैं, दूसरों पे डिपेंड नहीं होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Most grow best at pH of 6.5 to 7.0, मतलब जिसका जो पीएच होता है ना, जिस भी चीज़ का पीएच 6.5 7.0 के बीच में होता है, वो बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा ग्रो करता है। सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया ग्रो वहीं करेगा जहाँ का पीएच 6.5 टू 7.0 होता है। Many acts at decompose, many acts as decompose recycling nutrients, मतलब कई पोषक तत्वों को रिसाइकलिंग करने के लिए डीकम्पोजर के रूप में कार्य करते हैं। मतलब कि जैसे कोई जानवर मर गया हो तो आप देखते हैं कि वो पड़े साल छः महीने पूरा गायब हो जाता है, सड़ जाता है। मतलब कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो उसको पूरी तरीके से डिकम्पोज कर देते हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अब हम लोग न्यूट्रिशन सोर्स ऑफ बैक्टीरिया, अब हम लोग बात करेंगे कि न्यूट्रिशंस मतलब कि जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो उनके लिए क्या होता है, खाने के लिए उनके लिए न्यूट्रिशंस के लिए क्या होता है। चलिए सबसे पहले हम होता है स्प्रोफाइटस, इसमें थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है स्प्रोफाइटस में, इसकी spelling S A P R O P H Y T E S होगा। तो स्प्रोफाइटस इसका क्या मतलब होता है, feed on dead organic matter, मतलब कि ये डेड ऑर्गेनिक मैटर मतलब जैसे आप मान लीजिए सड़े गले पदार्थ होते हैं तो उसमें ये वर्क करता है, सड़े गले पदार्थ होते हैं उनको खा खा के अपने यहाँ वर्क करता है। Parasites feed on a host cell, parasites आपने देखा होगा जो मलेरिया होते हैं ना पैरासाइट, पैरासाइट टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है एक्टो, एक होता है एंडो। एक्टो का मतलब होता है जो बाहर होते हैं, बाहर मतलब जो पैरासाइट्स में आपके जुए होते हैं वो हमारे शरीर के बाहर होते हैं, वो एक्टो में आएंगे, ठीक है। एंडो, एंडो का मतलब जो हमारे शरीर के अंदर, एंडो मलेरिया हो गया, ये सब हमारे पैरासाइट्स हैं जो हमारे अंदर होते हैं। पैरासाइट देखिए मलेरिया है वो क्या, उसका भोजन क्या है, हमारे अंदर ही के जो है होस्ट सेल से ही जो है अपना भोजन वो प्राप्त करता है। चलिए इसके बाद आते हैं फोटो ऑटोट्रोफ, मतलब फोटो ऑटोट्रोफ से ही आपको मालूम चल रहा है यूज सनलाइट, जो जीवाणु सन की रोशनी में मतलब कि धूप से या सूर्य की रोशनी में अपना भोजन बनाते हैं वो फोटो ऑटोट्रोफ के अंदर आते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए पेड़ हो गया आपका, वो भी जो है फोटो ऑटोट्रोफ के अंदर आ जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग चीमो ऑटोट्रोफ मतलब केमिकल, केमी, केमिको ऑटोट्रोफ का मतलब होता है oxidize inorganic matter such as iron और सल्फर टू मेक फूड, मतलब ये ऑक्सीडेशन जैसे राइबोसोम हो गया, ये सब ऑक्सीडेशन का ही जो है जो क्या करते हैं इनऑर्गेनिक उसमें कन्वर्ट करके वो अपना भोजन प्राप्त करते हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। ये देखिए आपके सामने मैं साइज ऑफ बैक्टीरिया बता रहा हूँ। साइज ऑफ बैक्टीरिया होता है bacillus cells on the tip of pin. देखिए साइज है ये हंड्रेड माइक्रोमीटर में, ट्वेंटी माइक्रोमीटर में, टेन माइक्रोमीटर में, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है। क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के क्लासिफिकेशन में हम लोग जब आते हैं तो आप देखेंगे कि अकॉर्डिंग टू मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी के अकॉर्डिंग देखेंगे हम लोग bacteria classification, needs for oxygen, staining, heat tolerance and pathogenicity. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं according to morphology. According to morphology, according to morphology shape bacteria are classified into three types, cocci, bacilli, spirilla. मतलब कोकाई का मतलब क्या होता है, those who appear in round और ओवल शेप। मैं अभी अभी डायग्राम में बताऊंगा कोकियाई और बेसिलाई क्या होता है। तो कोकियाई का मतलब केवल और केवल इतना हुआ, those who appear in round और ओवल शेप, मतलब जो गोल शेप में दिखाई देते कोकियाई में आते हैं। बेसिलाई क्या होता है, those who appear in round shape, मतलब कि रॉड, रॉड के शेप में जो होते हैं वो हमारे होते हैं बेसिलाई।
स्पाइरला का मतलब स्पाइरल से मतलब खुद ही समझ में आ रहा है, those who appear in spiring spiral और शेप, मतलब जो स्पाइरल के रूप में होते हैं वो हमारे स्पाइरला में आते हैं। चलिए हम लोग डायग्राम में अब आपको क्लियर कर देते हैं। देखिए अकॉर्डिंग टू मॉर्फोलॉजी, देखिए पहला स्पाइरल, स्पाइरल के राउंड में, राउंड में, राउंड में आपको दिख रहा है। फिर बेसिलाई आपको मैंने बताया कि रॉड शेप में होता है, देखिए रॉड शेप में बना हुआ है। कोकाई देखिए मैंने आपको बताया राउंड शेप में होता है, राउंड शेप में बना हुआ है। ये अकॉर्डिंग टू मॉर्फोलॉजी ये हमारे बैक्टीरिया के शेप्स हैं, ठीक है। एक शेप्स और होता है कॉमा शेप, विब्रा इसको बोलते हैं, वो जो है इसमें नहीं दिखा हुआ है। तो स्पाइरल, बेसिलाई और कोकाई के बारे में भी हम लोग जानकारी करेंगे। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं अरेंजमेंट ऑफ बैक्टीरिया। अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है कि बैक्टीरिया को अरेंज करना, कैसे वो अरेंज होते हैं। तो देखिए पहले आपको दिख रहा है डाइप्लोकोकाई, मतलब डाई का मतलब क्या हुआ, अभी मैं इमेज से भी इसको आपको करूंगा क्लियर। डाई का मतलब हुआ टू, ठीक है, डाई का मतलब हुआ two, dicocci arrange in pair. Pair का मतलब, पेयर का मतलब क्या होता है, दो लोग, पेयर दो होते हैं। तो डाई पोपाई के दो लोग के जो पेयर होंगे उनको हम लोग डाई डाइप्लोकोकाई बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं स्टेफिलोकोकाई अरेंज इन क्लस्टर, जो क्लस्टर के रूप में होते हैं, मतलब कि एक चैन के रूप में बने होते हैं, उसको हम लोग बोलेंगे स्टेफिलोकोकाई। और स्ट्रिप्टोकोकाई होता है चैन लाइक, स्ट्रिप्टोकोकाई चैन लाइक होता है। और जो अरेंज इन क्लस्टर है वो जैसे आपका झुंड बना होता है। अभी मैं इमेज में आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, ये देखिए आप लोगों के सामने इमेज में देखिए डाइक्लोकाई जो डबल हैं, ठीक है, और फिर एक स्टेप्लोकोकाई है जो एक चेन के रूप में है, और उसके बाद आपका एक जो घनत्व है स्टेप्लोकोकाई वो एकदम बाउंड शेप में बना हुआ है, दिख रहा है आपको जी हाँ। अब हम लोग चलते हैं according to needs of oxygen. देखिए मैंने आपको दिखा दिया according to needs of oxygen, लेकिन इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज के लिए इतना हो गया, काफ़ी हो गया। तो जैसे आपको इसमें से कोई डाउट या मैंने कुछ गलत बता दिया हो धोखे से, तो आप मुझे कमेंट में करेक्ट कर सकते हैं। तो धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। ओके, ठीक।